अखिलेश यादब प्रेस कॉंफरेंस करें सीधवाई लिए चलते हैं रोजगार, उत्वदेश की खुशाली, तरक्षी, उत्वदेश का इंट्रस्ट्रेक्चर को कैसे बहतर करें आज के समय पर कैसे रोजगार हो, कैसे नौकरी हो संकल्ब के बाद, समाजवादी पार्टी एक और संकल्ब लेती है कि आने वाले समय में जब समाजवादी सरकार बनेगी तो पहले की तरह, दुनिया के सबसे बहतरीन लैप्टॉप बटने का काम किया था फिर एक बार समाजवादी पार्टी अपने नौजवादों को, छात्रों को, जो आगे की पढ़ाई पढ़ेंगे उनके लिए फिर सरकार से लैप्टॉप उबलत कराने का काम सरकार से होगा पहले लाखो दिये थे लैप्टॉप और उसका परणाम ये हुआ कि लाख और लाख नौजमानों ने अपने आप रोजगार और नौकरी का इंतिजाम कर लिया उसमें कई उधारण है कई ऐसे चाथ नौजमान है जो उन्होंने लैप्टॉप समाजवाजी सरकार में पाया और अपने आप रोजगार और काम धंदा शुरू कर दिया मुझे जब बांदा में जाने का मौका मिला था तो बांदा में एक नौजमान अपने आप उसी समाजवादी लैप्टॉप से काम कर रहा था और रोजगार और अपने परिवार को चला रहा था मुझे वो भी समयाद है जिस समय समाजवादी सरकार थी तो एक बेटी से लैप्टॉप छीन लिया गया था और अख़वारों में छपाता कि जब लैप्टॉप छीन गया उससे तो पूर्या घर ने खाना नहीं खाया उसके बाद जब मुझे जानकारी हुई तो मैंने अलग से उसको लैप्टॉप भिजवाने का काम किया था अभी जब मैं मिर्जापूर गया था तो उस बेटी उस परिवार से में मिला था समाजवादी पार्टी के दियुए लैप्टॉप आज भी चलने हैं आज भी नौजमानों की मदद और नौजमानों को आगे बढ़ने का मौका दे रहें इसने दूसरा संक्र समाजवादी पार्टी लेती है आने वाले समय में सरकार बनने पर लैप्टॉप चात नौजमानों को बांटने का काम सरकार से रोगा और एक लोगों पर F.I. दर्ज कराएंगे हम लोग समाजादी पार्टी की लीगल टीम भारती जनता पार्टी के IT सेल चलाने वाले जो दिल्ली में बैठते हैं दिल्ली से बैठ करके पूरे उत्तरप्रदेश का खराब कर रहे हैं और भारती जनता पार्टी की टीम लगाता लगी हुई है कि कैसे जूटा परचार हो उन्होंने मेरी एक तस्वीर फ्रांस की लगाई है जिसमें ये कहा है कि जो इत्र वेपारी कानपर में पकड़ा गया था वो भी साथ खड़ा है उस व्यक्ति पर एफायर जरूर समयादी पार्टी कराईगी और मैं चाहूंगा कि वो तस्वीर दिखाई जागर स्क्रीन पर ला सकते हैं तो भारती जनता पार्टी से जूटा कोई नहीं है उनसे ज़्यादा जूट बोलने वाला कोई नहीं जूट बाटने वाला कोई नहीं और उनी के लोग उस जूट पर भरोसा भी करते हैं तो अभी दी जाएगी तेहरीर अभी दी जाएगी कारवाई सरकार के बाद होगी यही सुनना चाहते थे यह क्योंकि इस सरकार में हमारे खिलाफ कोई बोले एक एफाइड नहीं होती ना पकड़ा पकड़ी होती है अगर इनके नेताओं खिलाफ कुछ लिख दो तो पुलिस घूम रही होती है घर मकान ढूड़ते हुए और जब उत्ते बिसके डीजी पी पावरी नहीं बची मुझे बताए कि पावरी खत्म होगी उनकी किसे जाए लेकिन फिर भी समय जादी पार्टी देखर के आएगी एक तहीर देगी कि जन्नों ने इस तरह का किया है जो धाराएं बनती ही हो उसके खिलाफ कारवाई हो ऐस सरकारी पैसे से यह दुर्पयोग नहीं होना चीए सरकारी पैसे का मतलब कि हमारा आपका भी पैसा एड में लगाए जा रहा है हमारा आपका पैसा भी एड में लगा करके हमारे इस लागा एडिए बत्रौह सम्तों और दémentती है में लागा ने हो जा एड में लगा पैसे बत्रौह हैं दोलता। कशी में आपकाे जाएं इस ही आपका के का। कि आप अउन कर लागद ए अई तो अखलेश यादव यहाँ पर प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं सीरी तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं कुछ एक फोटो दिखाने की कोशिच वहाँ पर की जा रही है क्योंकि अब से कुछ देर बाद ही चुनाव आयोक की ओर से प्रेस कॉंफरेंस की जाएगी उससे पहले अखलेश यादव की इस प्रेस कॉंफरेंस के अपने माएने हैं कर दो कर दो देखें तस्वीर भी अखलेश यादव की ओर से दिखाने की कोशिच की जा रही है इसमें अकिलिश क्यादव नज़र आ रहे हैं